अध्याय साथ तब महायाजक ने पूछा क्या ये बाते योही हैं? उसने कहा हे भाईयों और पित्रों सुनो हमारा पिता इब्राहीम हारान में बसने से पहले जब मिसु पुतामिया में था तो तेजोमय परमेश्वर ने उसे दर्शन दिया और उससे कहा कि तु अपने देश और अपने कुटुम्ब से निकल कर उस देश में चला जा जिसे मैं तुझे दिखाऊंगा तब वो कसदियों के देश से निकल कर हारान में जा बसा और उसके पिता के मृत्यु के बाद परमेश्वर ने उसको वहां से इस देश में लाकर बसाया जिसमें अब तुम बसते हो और उसको कुछ मीरास बरन पैर रखने भर की भी उसमें जगाए ना दी परन तुप्रतिग्या की कि मैं ये देश तेरे बाद तेरे वन्ष के हाथ कर दूँगा यद्य पि उस समय उसके कोई पुत्र भी न था और परमेश्वर ने यों कहा कि तेरी संतान के लोग पराए देश में परदेशी होंगे और वे उन्हें दास बनाएंगे और चार सौ वर्ष तक दुख देंगे फिर परमेश्वर ने कहा जिस जाती के वे दास होंगे उसको मैं दंड दूँगा और इसके बाद वे निकल कर इसी जगह मेरी सेवा करेंगे और उसने उससे खतने की वाचा बांधी और इसी दशा में इस हाक उससे उत्पन हुआ और आठमें दिन उसका खतना किया गया और इस हाक से याकूब और याकूब से बारह कुलपती उत्पन हुए कुलपतियों ने यूसुफ से डाह करके उसे मिस्र देश जाने वालों के हाथ बेचा परन्तु परमेश्वर उसके साथ था और उसे उसके सब कलेशों से छुड़ा कर मिस्र के राजा फिरौन के आगे अनुग्रह और बुद्धि दी और उसने उसे मिस्र पर और अपने सारे घर पर हाकिम ठहराया तब मिस्र और कनान के सारे देश में अकाल पड़ा जिससे भारी कलेश हुआ और हमारे बाप दादों को अन नहीं मिलता था परन्तु याकूब ने ये सुनकर कि मिस्र में अनाज है हमारे बाप दादों को पहली बार भेजा और दूसरी बार यूसुफ अपने भाईयों पर प्रकट हो गया और यूसुफ की जाती फिरौन को मालूम हो गई तब यूसुफ ने अपने पिता याकूब और अपने सारे कुटुम्ब को जो 75 व्यक्ति थे बुला भेजा तब याकूब मिस्र में गया और वहां वो और हमारे बाप दादे मर गए और वे शिक्म में पहुँचाए जाकर उस कब्र में रखे गए जिसे इब्राहीम ने चांदी देकर शिक्म में हमोर की संतान से मोल लिया था परन्तु जब उस प्रतिग्या के पूरे होने का समय निकट आया जो परमेश्वर ने इब्राहीम से की थी तो मिस्र में वे लोग बढ़ गए जब तक के मिस्र में दूसरा राजा न हुआ जो यूसुफ को नहीं जानता था वे बहुत हो गए उसने हमारी जाती से चतुराई करके हमारे बाप दादों के साथ यहां तक दुर्व्यवहार किया के उन्हें अपने बालकों को फेक देना पड़ा के वे जीवित न रहें उस समय मूसा उत्थपन्न हुआ जो बहुत ही सुन्दर था वो तीन महीने तक अपने पिता के घर में पाला गया परन्तु जब भेक दिया गया तो फिरॉन की बेटी ने उसे उठा लिया और अपना पुत्र करके पाला मूसा को मिस्रियों की सारी विद्या पढ़ाई गई और वो बातों और कामों में सामर्थी था जब वो चालीस वर्ष का हुआ तो उसके मन में आया कि मैं अपने इस्राइली भाईयों से भेट करूं उसने एक व्यक्ति पर अन्याय होते देख कर उसे बचाया और मिस्री को मार कर सताय हुए का पल्टा लिया उसने सोचा कि मेरे भाई समझेंगे कि परमेश्वर मेरे हाथों से उनका उध्धार करेगा परन्तु उन्होंने ना समझा दूसरे दिन जब ये आपस में लड़ रहे थे तो वो वहां आ निकला और ये कहके उन्हें मेल करने के लिए समझाया के हे पुरुशो तुम तो भाई भाई हो एक दूसरे पर क्यों अन्याय करते हो परन्तु जो अपने पडोसी पर अन्याय कर रहा था उसने उसे ये कहकर हटा दिया के तुझे किसने हम पर हाकिम और न्यायी ठहराया है क्या जिस रीति से तुने कल मिस्री को मार डाला मुझे भी मार डालना चाहता है ये बात सुनकर मुसा भागा और मिद्यान देश में परदेशी होकर रहने लगा और वहां उसके दो पुत्र उत्पन हुए जब पूरे चालीस वर्ष बीत गए तो एक स्वर्ग दूत ने सीनई पहाड के जंगल में उसे जलती हुई जाड़ी की ज्वाला में दर्शन दिया मुसा ने उस दर्शन को देखकर अचंभा किया जब देखने के लिए वो पास गया तो प्रभू का ये शब्द हुआ कि मैं तेरे बाप दादों इब्राहीम इसहाक और याकूब का परमेश्वर हूँ ये सुन मुसा काँप उठा यहां तक के उसे देखने का हियाव न रहा तब प्रभू ने उससे कहा अपने पावों से जूती उतार ले क्योंकि जिस जगह तु खड़ा है वो पवित्र भूमी है मैंने सच मुच अपने लोगों की जो मिस्र में हैं दुर्दशा देखी है उनकी आह और उनका रोना सुन लिया है इसलिए उन्हें छुडाने के लिए उत्रा हूँ अब आ मैं तुझे मिस्र में भेजूँगा जिस मूसा को उन्होंने ये कहकर नकारा था कि तुझे किसने हम पर हाकिम और न्याई ठहराया है उसी को परमेश्वर ने हाकिम और छुडाने वाला ठहरा कर उस स्वर्ग दूत के द्वारा जिसने उसे जाडी में दर्शन दिया था भेजा यही व्यक्ति मिस्र और लाल समुद्र और जंगल में चालीस वर्ष तक अद्भुत काम और चिन्ह दिखा दिखा कर उन्हें निकाल लाया यह वही मुसा है जिसने इस्राइलियों से कहा के परमेश्वर तुम्हारे भाईयों में से तुम्हारे लिए मुझसा एक भविश्य द्वक्ता उठाएगा यह वही है जिसने जंगल में कलीसिया के बीच उस स्वर्ग दूद के साथ सीनई पहाड पर उससे बातीं की और हमारे बाप दादों के साथ था उसी को जीवित वचन मिले के वो हम तक पहुँचाए परन तु हमारे बाप दादों ने उसकी मानना ना चाहा वरन उसे हटा कर अपने मन मिस्र की ओर फेरे और हारून से कहा हमारे लिए ऐसे देवता बना जो हमारे आगे आगे चलें क्योंकि ये मूसा जो हमें मिस्र देश से निकाल लाया हम नहीं जानते उसे क्या हुआ उन दिनों में उन्होंने एक बच्छडा बना कर उसकी मूरत के आगे बली चड़ाया और अपने हाथों के कामों में मगन होने लगे सो परमेश्वर ने मुह मोड कर उन्हें छोड़ दिया कि आकाश गण पूजें जैसा भविश्य द्वक्ताओं की पुस्तक में लिखा है कि हे इस्राइल के घराने क्या तुम जंगल में चालीस वर्ष तक पशुबली और अनबली मुझही को चड़ाते रहे और तुम मुलेक के तंबू और रिफान देवता के तारे को लिए फिरते थे अर्थात उन आकारों को जिन्हें तुमने दंडवत करने के लिए बनाया था मैं तुम्हें बाबल के परे ले जाकर बसाऊंगा साक्षी का तंबू जंगल में हमारे बाप दादों के बीच में था जैसा उसने ठहराया जिसने मुसा से कहा कि जो आकर तुने देखा है उसके अनुसार इसे बना उसी तंबू को हमारे बाप दादे पूर्वकाल से पाकर यहोशू के साथ यहां ले आए जिस समय के उन्होंने उन अन्य जातियों का अधिकार पाया जिन्हें परमेश्वर ने हमारे बाप दादों के सामने से निकाल दिया और वो दाऊद के समय तक रहा उस पर परमेश्वर ने अनुग्रह किया सो उसने बिंती की कि मैं याकूब के परमेश्वर के लिए निवा स्थान ठहराऊं परन्तु सुलैमान ने उसके लिए घर बनाया परन्तु परम प्रधान हाथ के बनाए घरों में नहीं रहता जैसा के भविश्य द्वक्ता ने कहा कि प्रभू कहता है स्वर्ग मेरा सिंहासन और प्रित्वी मेरे पावों तले की पीड़ी है मेरे लिए तुम किस प्रकार का घर बनाओगे मेरे विश्राम का कौन सा स्थान होगा क्या ये सब वस्तु में मेरे हाथ की बनाई नहीं हे हठीले और मन और कान के खतना रहित लोगों तुम सदा पवित्र आत्मा का सामना करते हो जैसा तुम्हारे बाप दादे करते थे वैसे ही तुम भी करते हो भविश्य द्वक्ताओं में से किसको तुम्हारे बाप दादों ने नहीं सताया उन्होंने उस धर्मी के आगमन का पूर्वकाल से संदेश देने वालों को मार डाला, अब तुम भी उसके पकड़वाने वाले और मार डालने वाले हुए, तुमने स्वर्ग दूतों के द्वारा ठहराई हुई व्यवस्था तो पाई, परन्तु उसका पालन नहीं किया ये बातें सुनकर वे जल गई और उस पर दात पीशने लगे, परन्तु उसने पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होकर स्वर्ग की ओर देखा, और परमेश्वर की महीमा को और ज्यूशू को परमेश्वर की दाहिनी ओर खड़ा देखकर खा, देखो मैं स्वर्ग को खुला हुआ और मनिश्वर के पुत्र को परमेश्वर की दाहिनी ओर खड़ा हुआ देखता हूँ, तब उन्होंने बड़े शब्द से चिल्ला कर कान बंद कर लिए और एक चित होकर उस पर छप्टे, और उसे नगर के बाहर निकाल कर पत्थरवा क करने लगे, और कभाओं ने अपने कपड़े शाउल नाम एक जवान के पाउं के पास उतार रहे, और वे स्टिफन उसको पत्थरवा करते रहे, और वो ये कहकर प्रात्ना करता रहा के, हे प्रभू यिशू, मेरी आत्मा को ग्रहन कर, फिर घुटने टेक कर उचे शब्द से उकारा, हे प्रभू, ये पाप उन पर मत लगा, और ये कहकर सो गया, शाउल उसके वद में सहमत था, झाल झालत्त कर प्रात्स कर विए।